नमस्कार फभी किफानों को आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किफान फ़मा निदी की जो बारमी किस्त थी वो फत्रह अक्तूबर को किफानों के अकॉण्ट में ट्रांफ़र कर दी गई थी लेकिन अभी भी बहुत से एफे किफान वाई लोग हैं जिनके अकॉंट में पैफे नहीं आए हैं और बहुत से एफे किफान भी हैं जिनके पैफे आ गए हैं लेकिन उन्हें यह नहीं पता है कि पैफे किफ अकॉंट में गई हैं क्योंकि जैसे हमने पहले से चिला चिला कर बता रहे थे हम कि अब जो पैफा है वो dbt यानि कि npci link bank account में जाएगा और कुछ किफान वायों को ये भी नहीं पता है कि उनका npci link bank account कौम सा है उनका पैफा कहां चला गया तो सबसे पहले तो हम ये बताएंगे कि आपको ये कैसे पता करना है कि आपका पैफा किस account में गया है तो इसके लिए तो सबसे पहले आपको simple अपने mobile में google को open करना है यहाँ पर आपको search करना है check npci link status जैसे इस search करोगे उपर आप देख सकते हो residence uidaigob.in यानि कि ये official website है आधार कार्ड की इसे open करना है नीचे यहाँ पर आपको अपना 12 डिजिट का आधार नमर डालना है और यह जो capture दिया हुआ है इसे उपर डालके fan.otp पर आपको click कर देना है अब आपके नमर पर एक otp आएगा जो नमर आपका आधार कार्ड में link है otp को डालने के बाद आपको format पर click करना है आपके सामने कुछ इस परकार से इंटरफेस आजाएगा और आपको यह यहाँ पर दिखा दिया जाएगा bank आप देख सकते हो कि आपका जो पैसा है PM किसाम फर्मा निजी का वो इस bank account में गया है ठीक है आप देख सकते हो यह PTM Payment Bank है आपकी कोई दूसरी bank हो सकती है ठीक अब हम आ जाते हैं बापफे PM किसाम फर्मा निजी के पोर्टल पे और आपको यहाँ पर हम दिखाएंगे कि किन किसानों को पैसा यहाँ पर मिला है किन किसानों को पैसा नहीं मिला है अगर आपको अपना रेश्टेफर नम्मर नहीं पता है तो उपर एक उफर मिल जाएगा ना यो रेश्टेफर नम्मर इस पर आपको किलिक कर देना है यहाँ पर इंटर मोबाइन नमर आपको वह मोबाइन नमर डालना है जो mobile number आपके आधार कार्ड में लिंक है या फिर वो mobile number डालना है जो mobile number आपने PM के phone portal पर registered कराया था नीचे दिया हुआ capture यहाँ पर डालके OTP डालके फर्मेट करोगे registered phone number आपका मिल जाएगा तो मैंने अपना registered phone number निकाल लिया है तो मैं आपको अपना registered phone number डालके आप एने फिर इस्टेटफ एक चेक कराता हूँ और ये भी बता हूँगा कि बेटिंग फोर एप्रोबल एफा कुछ आपको दिखाई दे रहा है तो वो पैफा आपको कितने दिन में आजाएगा क्यों आ रहा है complete इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे कि हमने एक किफान का ये इस्टेटफ है फे ओपन कर लिया है तो आप इसमें ये देख सकते हो इनकी जो eligibility है वो भी यहाँ पे एफ है और आधार demo authentication इस्टेटफ है इनका फेज है आपका फेम टू सेम होना चाहिए आप मेच कर लिजिए और पी एफ है मैस बेंक के इस्टेटफ है वो भी इनका अफेप्ट है और जो land feeding है यानि जमीनी जो details है वो भी इनकी यहाँ पे अफेप्ट है अब बात करते हैं इनकी जो एक फेफ है वो भी यहाँ पे डन है अकॉंट नम्मर न है क्योंकि अकॉंट नम्मर यहाँ पर नहीं लगा हुआ हमने बताया था कि पैफा है वो अधार बिस पर जाएगा अब आप लोग यहाँ पर देख फक्ते हो जैए यह किसाने इनके जो पैफे थे वो पहल प्रोफिष्ट का मतलब यह पैमेंट इनके अकॉंट में भीज दिया गया है यानी कि इनकी डीवीटी हमने लेंक करा दिया यानी एंपीश मैपिंग करा दिया तो अब बात आतीए बेटिंग फोर एप्रोब बाय इस्टेट तो इसका मतलब यह है कि आपकी जो किस्त है वह यहां पर अभी state label पर यानी की betting में चल लगी है वहां फे approval होगी direct आपके account में आजाएगी इनकी जो case नहीं कभी इनकी account में आपके credit होगती है छे case अभी बखाया है अब बात यह आती है आपको NPCI mapping कैफे करना अपने account में तो यह काम आप अपने घर बेटे नहीं कर फकते हैं NPC NPCI mapping इसके लिए आपको अपनी branch में बिजिट करना होगा जिस bank में आपका account है उस bank में आपको manager आपसे बोलना है कि फर हमारे account में NPCI mapping कर दीजिए जिससे कि मुझे dbt का लाम मिल सके government फबसीटी मेरे account में चली आए सीधी सीधी आपको वहां पे आना नहीं है document दे करके आपको simple वहां पे अपना finger लगाना है तब ही आपका जो NPCI mapping है वो फक्षेज होता है या आपको ध्यार रखना है अगर आपको bank में बताया जाता है कि आप घर जाईए हम आपकी NPCI mapping कर देंगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है आपकी बिना finger के NPCI mapping नहीं होती है तो उमीद करता हू यह जहनकारी आपको पफंद आई होगी अच्छी लगी होगी अगर कोई आपका doubt है तो हमें comment करके जरूर बता है हम आपके हर comment का reply देते हैं धन्यवाद